घरदेरोगी आजकर बहुत जादा बढ़ते जारहे हार्ट अटेक्स की सफजह बढ़ती चली जारहे है आज की विडियो में आपको 3 भेज कीम्ती मुद्राइं बता हूँगा हो घरदेरोग से बचने के लिए हॉर्ट अटेक्स से बचने के लिए इन मुद्राओं को बड़े ध्यान से देखना, बहुत ही ध्यान से, शायद बड़ी रेरली आपको ये यूट्यूब पर मिल, इसे एक आद मिल सकती है, अधर्वाइस बहुत मुश्किल है ने डूड़ना, तो मैंने भी बड़ी रिसर्च करके इनको बनाया, खुद एक्स्प स्टेप बर स्टेप करके दिखा होगा, हृदे मुद्रा, इसका नम क्या है हृदे मुद्रा, क्या करना है, पांच ओंगलियों को ऐसे नबस्ति की मुद्रा में जोड़ना है, फिर बीच वाली ओंगली को ऐसे मौड देना है, ठीक है, अब आपने देखा, मिडिल फिंगर जो है, उसको ऐसे मौड दिया, अब क्या है, छोटी ओंगली को अलक करना है, इंडेक्स फिंगर को अलक, अंगूठे को अब क्या हो गया, अनामी का ओंगली जोड़ी हुए है, और बीच वाली ओंगली, ऐसे फोड़ की हुई है, और इसको हुर्दे के पास रख लिए, पा अब करिये, आपका हर्दे बहुत ही ज़्यादा स्वस्त हो जाएगा, हर्दे मुद्रा, एक बार फिर से बता देते हैं, आपको हातों को ऐसे जोड़ना है, बीच वाली ओंगली को अलक करना है, इंडेक्स फिंगर, तरजिनी को अलक करना, अगूठों को अलक करना, अनामी का वो जोड़ी रहने देना, हर्दे मुद्रा, यह बहुत बहतरी मुद्रा है, ओके, अब आपको बताते हैं, दूसरी मुद्रा, इसका नाम भी हर्दे मुद्रा है, छोटी ओंगली को अंगूठे से ऐसे फसाना है, यह दो, ऐसे छोटी ओंगली को अंगूठे के दर फसा इंडेक्स फिंगर को ऐसे मौड़ना है, बाकी की दो उंगलिया ऐसे मौड़न देनी है, यह बनगी हिर्दे मुद्रा, बड़ी हुई हिर्दे की दड़कर है आपकी, आप इस मुद्रा को लगाकर लेट जाओ, आराम से लेट जाओ, आप देखो दिल की दड़कर करके दिखा देता हो, छोटी उंगली को अंगोठे के पास ऐसे फसा लेना है, इंडेक्स फिंगर को अंगोठे के मौल से लगाना है, बाकी की दो उंगलियां बीच में घुसर देनी है, छोटी उंगली को अंगोठे के पास ऐसे लगाना है, तरजनी उंगली को अंगोठे क बहुत आसान है, इससे बहुत सरे रोग दूर होते हैं, बॉडि डिटॉक्स होती है, हार्ट अटैक से बचाती है, यह सौरूबिट्रेट की तरह काम करती है, इसको करने के लिए आपको इंडेक्स फिंगर को अंगोठे के मूल में लगाना है, बाकी की तो उगलियां करो तो आपका हरडे इतना ज्यादा बल्वान, इतना ज्याता हेंदी, इतना ज्यादा स्वास्त हो जाएगा, आपको भी मजा जाएगा, शच में यह न हिरोग जरुतल जरूब्स मंद लोगों को पास इसे फौरवर्ड कर डेना, जो हरडेर होगी हैं, जन्हें स्टेंड प करो मैं तो कहता हूँ और 10-15 मिट करो इन तीनों मुद्राओं को कैसा फील हुआ आप जरूर कमेंट करके बताओ तो लोग जरूर इन मुद्राओं को फॉलू करेंगे बहुत बहुत शुक्रिया बहुत बहुत दन्यवाद जो आप मेरे वीडियो लेखते हैं नए हो तो सब्सक्राइब करें अगर मेरे वीडियो अच्छे लगते हैं दन्यवाद झाल झाल झाल